दैपूर के कोटड़ा से खबर आपको पता दे काबिनेट मंत्री बाबुलाल खराडी को सोशल मीडिया पर धमकी मिली है और देखे मंत्री बाबुलाल खराडी को धमकी के बाद कोटड़ा की ग्रामिडों में आकरोश देखने को मिल रहा है आरोपियों की जल गिरफतारी की मांग यहाँ पर उठाई जा रही है और थोड़ी ही देर में ग्रामिण प्रशाशन को इस पूरे मामले को लेकर ग्यापन भी सौपेंगे कोटडा की तस्वीर आप देख पा रहे होंगे कि किस सरह से ग्रामिण सडकों पर है मंतरी बाबुलाल खराडी को धमकी मिली और उसके बाद ग्रामिणों में भारी आक्रोश है ग्रामिणों ने आज कोटडा के बाजार तक बन करवा डाले आरोपियों की जल गिरफतारी की मांग यहाँ पर उठाई जा रही है और थोड़ी ही देर में ग्रामिण प्रशाशन को इस पूरे मामिणों को लेकर ग्यापन भी सौपे के तो सोशल मीडिया से काबिनेट मंतरी बाबुलाल खराडी को धमकी मिली है धमकी के बाद कोटड़ा की ग्रामिणों में भारी आक्रोश और आज ग्रामिणों नहीं बज़ार तक बन करवा दिये उसके लाबा कुछी देर में ग्रामिणों की द्वारा ग्यापन भी सौप जाएगा अमारे साथ रेजिडेंट एडिटर रवी शर्मा बनेवे रवी देखिया कर अस पूरे मामली पर नज़र डाली जाए तो खराडी को जस तरह से धमकी मिली उसके बाद कोटड़ा की ग्रामिणों में काफिज़ाद आक्रोश क्या है जानकारी आपके पास बिल्कुल देखिये इंदू दरसल ये बेहत गंवीर मामला है चुकि कैबिनेट इस तर के मंतरी है बाबुलाल खराडी जिनने एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के माध्यम से धमकी मिली जान से मारने की और इसके बाद में हाला कि उनको ये घमकी जो मिली थी वो करीब चार दिन पहले मिली थी लेकिन उन्हें कल ही इस बात का पता चला जिसके बाद उन्होंने उद्यापूर रेंच आई जी और पुलिस अदिक्षक दोनों को ही सूचित भी कर दिया है कि इस तरह की घमकी मिली और पुलिस ने जा चाहिए और जल से जल जो आरोपी है जिन्होंने इस तरह की घमकी दिया उन्हें गिरफतार किया जाना चाहिए तो ये एक बहुत गंबीर विशह है पुलिस इस बात को बहुत गंबीरता से ले रही है और इसी बजा से जो आरोपी है उनकी डिटेल खागाल रही है कि कौन है और ये जो शोशल मीडिया जो प्लेट फॉर्म है जिस पर अकाउंट जिससे दमगी मिली है उसको कौन ऑप्रेट कर रहा है ति इन तमाम चीजों को लेकर फुलिस इंवेस्टिगेशन कर रही है जी चलिए बहुत शुक्रिया रवी तमाम जानकारी के लिए